हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बिल्कुल मार्केट स्टाइल mango kulfi और ये kulfi हम बनाएंगे बिना गैस जलाए, मिनटों में बन करके ये तैयार हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा खाने में टेस्टी और लाजवाब होती है। बिल्कुल सॉफ्ट और मज़ेदार kulfi बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पर एक आम और ये आम होगा करीब 200 ग्राम के करीब। इसको अच्छे से पील करके इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। इस kulfi में आप किसी भी वैरायटी के आम का यूज़ कर सकते हैं, बस वो अच्छा पका और मीठा होना चाहिए। अब इसको एक मैंने ग्राइंडिंग जार में डाला है, इसे डाल करके अब इसमें ऐड किया है चार चम्मच मिल्क पाउडर और ये जिस चम्मच से हम मिल्क पाउडर, अ, मेज़र कर रहे हैं इसी चम्मच से चार चम्मच इसमें हमें ऐड करना है चीनी और फिर इसे अच्छे से चर्न कर लेना है। अब मैंने यहाँ पर घर की फ्रेश मलाई ली है तीन चम्मच। अगर आपके पास फ्रेश मलाई ना हो तो आप मार्केट की अमूल वाली क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे डाल करके भी अच्छे से चर्न कर लिया है और ये हमारा kulfi का मिक्सचर हो गया है तैयार। अब यहाँ पर मैंने कुछ इस तरह के kulfi मोल्ड लिए हैं और ये एक मार्केट की जो kulfi आती है उसका मोल्ड लिया है, इसे अच्छे से वॉश कर लिया है और इसके अंदर ये सारा मिक्सचर डाल दिया है। और जो ये मटके वाली kulfi है इसके अंदर थोड़ा सा मैंने पिस्ता गार्निश कर दिया है, हल्का सा टैप कर दिया है जिससे पिस्ता अच्छे से सेट हो जाए kulfi में। और इसे ऊपर से कवर कर दिया एल्युमिनियम फॉयल से। इस तरह से इसे कवर ज़रूर करिएगा जिससे इसमें आइस क्रिस्टल ना बने। Kulfi मोल्ड को भी मैंने इस तरह से कवर कर दिया है और इसमें लगा दिया आइसक्रीम के स्टिक। अगर आपके पास इस तरह की kulfi मोल्ड ना हो तो आप घर की कोई भी कटोरी या ग्लास भी ले सकते हैं kulfi जमाने के लिए। अब इसे हमें रखना है ओवरनाइट के लिए फ्रीज़र में, जिससे kulfi बढ़िया से सेट हो जाए। सात से आठ घंटे में भी सेट हो जाएगी, पर बेस्ट रिजल्ट के लिए आप इसे दस से बारह घंटे ज़रूर सेट होने दें। और ये देखिए ओवरनाइट के बाद ये हमारी kulfi बढ़िया से सेट हो गई है। जो मोल्ड है इसे हथेलियों के बीच में हल्का सा रब करते हुए इस तरह से kulfi को निकाल लीजिए। बहुत ही आसानी के साथ ये मोल्ड से बाहर निकल आएगी। और ये देखिए कुल्हड़ वाली kulfi, इसमें बिल्कुल भी आइस क्रिस्टल नहीं पड़े हैं, बिल्कुल सॉफ्ट और टेस्टी kulfi हो गई है तैयार। इसको मैंने सर्व कर दिया है और थोड़ा सा बारीक कटे हुए पिस्ते के साथ इसे गार्निश कर दिया है। और बिना किसी मेहनत के ये टेस्टी kulfi आराम से आप घर पर बना सकते हैं। घंटों आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। जब तक आम का सीज़न है आराम से बनाइए ये mango kulfi और इन्जॉय करिए। मार्केट से लाने की ज़रूरत नहीं है, मार्केट से कहीं ज़्यादा टेस्टी ये kulfi आप घर में इंस्टेंट तरीके से जमा सकते हैं। तो ट्राई ज़रूर करिएगा आप इस सिंपल mango kulfi की रेसिपी को। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इसी तरह की टेस्टी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you for watching, take care, bye bye.